रतन टाटा के जाने से पूरा देश स्तब्ध है दरसल बुद्भार को बीती रात या कहें देर रात रतन टाटा का निधन हो गया उम्र की वजह से जो बीमारियां परिशान करती है वो रतन टाटा को भी परिशान कर रहे थी और वही इसकी वजह भी बनी लेकिन एक जो पल थ इत्म संसकार के लिए उन्हें ले जाए गया तब एक उससे पहले एक डॉग भी उनके दर्शन करने के लिए पहुचा था काफी देर तक जो तस्वीर नजर आई हैं उसमें बेहत भावक वो डॉग नजर आ रहा है सलग रहा है कि शायद वो आसू भी बहा रहा है और काफी द जहती कि कई ऐसे प्रसंग हैं जो उनसे जुड़े लोग बताते हैं कि करीब 11 साल पहले की बात है जब ये डॉग गुवा में उन्हें मिला और उनके पीछे पीछे आने लगा और वहीं से फिर ये डॉग इसे वो अपने साथ ले आए और इस डॉग को नाम दिया गुवा क केर टेकर बताते हैं कि नग इतना चाहते थे उनकों से इतना लगाओ था उन्हें डॉग से कि एक बार तो ऐसा मौका भी आए जब प्रिंस चाल्स से भी उनकी मुलाकात इन्हीं डॉग की केर की वजह से चूट गई थी और दरसल किवल एक और जो बात बहुत महत्पूर है डॉग से जुड़ी हुई दरसल किसी भी डाटा कंपनी के किसी भी दफ्तर कहें कि किसी भी फैक्टरी में जो आवारा डॉग होते हैं उनके आने जाने पर कोई रोक नहीं थी या कोई भी आवारा डॉग को या कहें कि जो गार्स थे हैं वो रोकते नहीं थे और ये खुटा कम से कम भी 10-12 साल से अमरे पास है गोवा से लेके आया था हम लोग पिकनिक गया था तबी अभी अमरे गार्ड लेके आया था अभी ता कोई चल रहा अच्छा का था कुछ प्रॉब्ला था यह अभी 11 साल पहले है अपना जो सेग्रेटी गार्ड लेको नहीं इसको बहुत लगवाए और कुछ नहीं पोश्चा का गोवा यह जो इनका प्यार ही है रतन टाटा का डॉक से प्यार ही है बताते हैं कि चाहिए वो टाटा का मुख्याले हो टाटा की फैक्टरी हो यहां तक की जो सबसे आलिशान होटलों में गिना जाता है होटल ताज जावारा डॉक को अंदर जाने से रूका नहीं जाता था यह रतन टाटा का डॉक से प्यार ही जाहिर करता है और यह बताता है कि आखिर किस हद तक उन्हें लगाव था डॉक से और अब यह डॉक यह बताता है कि डॉक्स इस डॉक को भी जो करीब 11 साल से रतन टाटा के और जानवर के बीच जुड़ जाती है आज ये डौग गमगीन है रू रहा है दर्द की आंसू बहा रहा है